जय हो श्री राम भगवान की। रामचरितमानस शेष भाग। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवहु सो दशरथ अजर बिहारी। राजा ने उसको नहीं पहचाना, पर वह राजा को पहचान गया था। राजा तो शुद्ध हृदय था और वह कपट करने में चतुर था। एक तो बैरी, फिर जाति का क्षत्रिय, फिर राजा। वह छल बल से अपना काम बनाना चाहता था। वह शत्रु अपने राज्य सुख को समझ करके, सिमरन करके दुखी था। उसकी छाती कुम्हार के आवे की आग की तरह भीतर ही भीतर सुलग रही थी। राजा के सरल वचन कान से सुनकर अपने बैर को याद कर वह हृदय में हर्षित हुआ। वह कपट में डुबोकर बड़ी युक्ति के साथ कोमल वाणी बोला, अब हमारा नाम भिखारी है, क्योंकि हम निर्धन और अनिकेत घर द्वारहीन हैं। कहन रिपजे विज्ञान निधाना, जय सिया राम, तुम सरिखे गलित अभिमाना, जय सिया राम, सदा रही अपन नपो दुराए, जय सिया राम, सब विधि कुशल कुबेश बनाए, जय सिया राम, तेहि ते कहीं संत श्रुति टेरे, जय सिया राम, परम अकिंचन प्रिय हरि केरे, जय सिया राम, तुम सम अधन भिखारी अगेहा, जय सिया राम, होत बिरंची शिवहि संदेहा, जय सिया राम। राजा ने कहा, जो आपके सदृश विज्ञान के निधान और सर्वथा अभिमान रहित होते हैं, वे अपने स्वरूप को सदा छिपाए रहते हैं, क्योंकि कुवेश बनाकर रहने में ही सब तरह का कल्याण है। प्रकट संत वेश में मान होने की संभावना है और मान से पतन की संभावना है। इसी से तो संत और वेद पुकार कर कहते हैं कि परम अकिंचन सर्वथा अहंकार, ममता और ममता रहित, मान रहित ही भगवान को प्यारे होते हैं। आप सरीखे निर्धन भिखारी और गृहहीनों को देखकर ब्रह्मा और शिवजी को भी संदेह हो जाता है कि वे वास्तविक संत हैं या भिखारी हैं। जो सोसी तव चरण सुन मामी, जय सिया राम, मोह पर कृपा करिए अब स्वामी, जय सिया राम। सहज प्रीति भूपति कह देखी, जय सिया राम, आप विषय विश्वास विशेषी, जय सिया राम। सब प्रकार राज ही अपनाई, जय सिया राम। बोले अधिक स्नेह जनाई, जय सिया राम। सुनु सती भाऊ कहूँ महिपाला, जय सिया राम। यहाँ बसत बीते बहु काला, जय सिया राम। अब लगी मोहि न मिले कऊ, मैं न जनाऊं काहू। लोक मान्यता अनल सम, करत कानन दाहु। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय सिया राम, करो कल्याण जय जय राम।
आप जो हो सो हो, अर्थात जो कोई भी हो, मैं आपके चरणों में नमस्कार करता हूँ। हे स्वामी, अब मुझ पर कृपा कीजिए। अपने ऊपर राजा की स्वाभाविक प्रीति और अपने विषय में उसका अधिक विश्वास देखकर सब प्रकार से राजा को अपने वश में करके अधिक स्नेह दिखाता हुआ वह कपट तपस्वी बोला, हे राजन सुनो, मैं तुमसे सत्य कहता हूँ, मुझे यहाँ रहते बहुत समय बीत गया है। अब तक ना तो कोई मुझसे मिला और न अपने को किसी पर प्रकट करता हूँ, क्योंकि लोक में प्रतिष्ठा अग्नि के समान है तो तप रूपी वन को भस्म कर डालती है। तुलसी देखी सुवेश भूलहि मूढ़ न चतुर नर, सुंदर के की पेखु वचन सुधा सम असन अहि। सियावर राम जय जय राम मेरे प्रभु राम, जय सिया राम करो कल्याण जय जय राम। तुलसीदास जी कहते हैं, सुंदर वेश देखकर मूड नहीं, मूड तो मूड ही है, चतुर मनुष्य भी धोखा खा जाते हैं। सुंदर मोर को देखो, उसका वचन तो अमृत के समान है और आहार सांप का है। ताते गुप्तु रहूं जग माही जय सिया राम, हरि तजि किमपि प्रयोजन नाही जय सिया राम। प्रभु जानत सब भी नहीं जनाए जय सिया राम, कहु कवनी सीधी लोक रिझाए जय सिया राम। तुम सुचि सुमति परम प्रिय मोरे जय सिया राम, प्रीति प्रतीति मोहि पर तोरे जय सिया राम। अब जो तात दुरावहु तो ही जय सिया राम, दारुण दोष घटई अति मोही जय सिया राम। कपट तपस्वी ने कहा, इसी से मैं जगत से छिप कर रहता हूँ। श्री हरि को छोड़कर किसी से कुछ भी प्रयोजन नहीं रखता। प्रभु तो बिना जनाए ही सब जानते हैं, फिर कहो संसार को रिझाने से क्या सिद्धि मिलेगी। तुम पवित्र और सुंदर बुद्धि वाले हो, इससे मुझे बहुत ही प्यारे हो और तुम ही तुम्हारी मुझ पर प्रीति और विश्वास है। हे तात, अब यदि मैं तुमसे कुछ छिपाता हूँ तो मुझे बहुत ही भयानक दोष लगेगा। जिमि जिमि तब सुख थई उदासा जय सिया राम, तिमि तिमि नरप ही उपज विश्वासा जय सिया राम। देखा सब बस कर्म मन मानी जय सिया राम, तब बोला तापस बग ध्यानी जय सिया राम। नाम हमार एक तनु भाई जय सिया राम, सुनि नृप बोले पुनि सिरुनाई जय सिया राम। कहु नाम कर अर्थ बखानी जय सिया राम, मोहि सेवक अति आपन जानी जय सिया राम।
ज्यो ज्यो वह तपस्वी उदासीनता की बातें करता था त्यों त्यों ही राजा को विश्वास उत्पन्न होता जाता था। जब उस बगुले की तरह ध्यान लगाने वाले कपटी मुनि ने राजा को कर्म, मन और वचन से अपने वश में जाना, तब वह बोला, हे भाई, हमारा नाम एक तनु है। यह सुनकर राजा ने फिर सिर नवाकर कहा, मुझे अपना अत्यंत अनुरागी सेवक जानकर अपने नाम का अर्थ समझा कर कहिए। कपटी मुनि ने कहा, जब सबसे पहले सृष्टि उत्पन्न हुई थी, तभी मेरी उत्पत्ति हुई थी। तब से मैंने फिर दूसरी देह नहीं धारण की। इसी से मेरा नाम एक तनु है। हे पुत्र, मन में आश्चर्य मत करो। तप से कुछ भी दुर्लभ नहीं है। तप के बल से ब्रह्मा जगत को रचते हैं, तप ही के बल से विष्णु संसार का पालन करते हैं। जनी आचर जो करहु मन माही, जय सिया राम। सुत तप ते दुर्लभ कछु नाही, जय सिया राम। तप बल ते जग सृजय विधाता, जय सिया राम। तप बल विष्णु भय परित्रात्रा, जय सिया राम। तप बल शंभु करहि संघारा, जय सिया राम। तप ते अगम न कछु संसारा, जय सिया राम। भयो नृप ही सुनी अति अनुरागा, जय सिया राम। कथा पुरातन कह सुलागा, जय सिया राम। कर्म धर्म इतिहास अनेका, जय सिया राम। करई निरूपण वृत्ति विवेका, जय सिया राम। उद्भव पालन प्रलय कहानी, जय सिया राम। कहसी अमित अचरज बखानी, जय सिया राम। तप के ही बल से विष्णु संसार का पालन करने वाले बने हैं। तप ही के बल से रुद्र संहार करते हैं। संसार में कोई ऐसी वस्तु नहीं जो तप से ना मिल सके। यह सुनकर राजा को बड़ा अनुराग हुआ। तब वह तपस्वी पुरानी कथाएँ कहने लगा। कर्म, धर्म और अनेकों प्रकार के इतिहास कहकर वह वैराग्य और ज्ञान का निरूपण करने लगा। सृष्टि की उत्पत्ति, पालन, स्थिति और संहार प्रलय की अपार आश्चर्य भरी कथाएँ उसने विस्तार से कही। सुनी मही तापस बस भयु, जय सिया राम। आपन नाम कहन तब लयु, जय सिया राम। कह तापस नृप जानहु तो ही, जय सिया राम। कीन्हु कपट लाग भल मोही, जय सिया राम। राजा सुनकर उस तपस्वी के वश में हो गया और तब वह उसे अपना नाम बताने लगा। तपस्वी ने कहा, राजन, मैं तुमको जानता हूँ, तुमने कपट किया, वह मुझे अच्छा लगा। हे राजन, सुनो, ऐसी नीति है कि राजा लोग जहां तहां अपना नाम नहीं कहते। तुम्हारी वही चतुराई समझकर तुम पर मेरा बड़ा प्रेम हो गया है। सुनो मही सती नीति जह तह नाम न कहीं नृप, मोहि तो ही पर अति प्रीति, सोई चतुरता विचारी तब। सियावर राम जय जय राम, मेरे प्रभु राम जय सिया राम, करो कल्याण जय जय राम।
तुम्हारा नाम प्रताप भानु है। महाराज सत्य केतु तुम्हारे पिता थे। हे राजन, गुरु की कृपा से मैं सब जानता हूँ, पर अपनी हानि समझकर कहता नहीं हूँ। नाम तुम्हार प्रताप दिनेशा, जय सिया राम। सत्य केतु तो पिता पिता नरेशा, जय सिया राम। गुरु प्रसाद सब जानिए राजा, जय सिया राम। कही न आपन जानी अकाजा, जय सिया राम। देखी तात तब सहज सुधाई, जय सिया राम। प्रीति प्रतीति नीति निपुनाई, जय सिया राम। उपजी परी ममता मन मोरे, जय सिया राम। कहूँ कथा निज पूछे तोरे, जय सिया राम। अप्रसन्न मैं संशय नाही, जय सिया राम। मांगू जो भूप भाव मन माही, जय सिया राम। सुनि सुबचन भूपति हर्षाना, जय सिया राम। गई पद विनय कीनी विधि नाना, जय सिया राम। हे तात, तुम्हारा स्वाभाविक सीधापन, सरलता, प्रेम, विश्वास और नीति में निपुणता देखकर मेरे मन में तुम्हारे ऊपर बड़ी ममता उत्पन्न हो गई है। इसीलिए मैं तुम्हारे पूछने पर अपनी कथा कहता हूँ। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवहु दशरथ अजर बिहारी। मेरी आपसे हाथ जोड़कर प्रार्थना है कि आपके घर में जो बीमार हों, लाचार हों, चल फिर ना सकते हों, आप उन्हें जरूर भगवत गीता जी का और रामायण का पाठ सुनाएं ताकि वो लाभ प्राप्त करें। अपने बच्चों को भी भगवत गीता जी का और रामायण का पाठ सुनने के लिए प्रेरित करें ताकि वो सदमार्ग पर चलें। भगवान सदा उनकी रक्षा करें। जय हो श्री राम भगवान की। जगत के कल्याण के लिए, विश्व के कल्याण के लिए मैंने ये पाठ आपको सुनाया है। मैं आशा करती हूँ आप सब इसका लाभ उठाएंगे। जय हो।